सो हेलो फ्यूचर डॉक्टर्स, कैसे हैं आप सब? I think बहुत अच्छे होंगे। मैं हूं आपका दोस्त Dr.Abhishek. दोस्तों, NEET 2024 का एग्जाम कब होगा, NEET 2024 का सिलेबस क्या है, ये बहुत बड़ा सवाल है और लाखों बच्चे इस सवाल का आंसर जानना चाहते हैं। अभी कुछ दिन पहले एनसीईआरटी ने बहुत बड़े बदलाव किए। उन्होंने क्लास ट्वेल्थ की बहुत सारे सब टॉपिक्स को एनसीईआरटी के बुक से रिमूव कर दिया है या कुछ चैप्टर्स को रिमूव कर दिया है। अब बच्चे ओल्ड एनसीईआरटी पढ़ें या फिर न्यू एनसीईआरटी पढ़ें, इस ब्लाइंड सिलेबस को लेकर बच्चों में बहुत डाउट था और इसी डाउट को क्लियर करने के लिए एक पेरेंट्स ने सुप्रीम कोर्ट में एक केस जो है फाइल किया था अगेंस्ट NTA और उसमें पूछा था NTA से कि बच्चे इस ब्लाइंड सिलेबस को कब तक पढ़ें। NTA ये क्लियर कर दे कि NEET 2024 का सिलेबस क्या होगा। तो उस सिलेबस को आधार मानकर लाखों NEET एस्पिरेंट जिनका सपना है एमबीबीएस करना, बीडीएस करना, बीएमएस करना, तो वो पढ़ सकें, जिससे एग्जाम में अच्छा स्कोर वो कर सकें। अब ये बात जब सुप्रीम कोर्ट में गई तो कोर्ट ने पूरी बातों को बहुत शालीनता से सुना और अगली डेट जो है सितंबर के महीने में 14 को दी। कोर्ट ने कहा कि जब 14 को NTA कोर्ट में आए तो वो ये डिसाइड करके आए कि NEET का सिलेबस वो क्या रखना चाहता है, न्यू एनसीईआरटी या फिर पुरानी एनसीईआरटी। आइए मैं आपको कंप्लीट आर्टिकल दिखा देता हूं, तब आप मेरी बातों को बेहतर समझ पाएंगे। और आपको क्या लगता है कि एनसीईआरटी की नई वाली बुक या पुरानी वाली बुक, किस बुक से NEET के क्वेश्चंस आने चाहिए? तो आइए देखते हैं कंप्लीट आर्टिकल। तो दोस्तों ये है आपके सामने कंप्लीट आर्टिकल। आप टाइटल देख रहे हैं, अदालत ने NTA से मांगा जवाब। याचिका पर सुनवाई के बाद न्यायमूर्ति पुष्पेंद्र कुमार गौरव की पीठ ने राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग यानी कि एनएमसी और राष्ट्रीय परीक्षण एजेंसी यानी कि NTA को नोटिस जारी कर 2 सप्ताह में जवाब दाखिल करने का आदेश दिया है। याचिका पर अगली सुनवाई सितंबर 14 को होगी। ठीक है, अधिवक्ता के माध्यम से याचिका में याचिकाकर्ता प्रदीप ने कहा कि दसवीं बारहवीं कक्षा में पढ़ रही उनकी बेटी NEET यूजी 2024 की तैयारी कर रही है। उन्होंने कहा कि NEET परीक्षा का पाठ्यक्रम एनसीईआरटी की 10वीं व 12वीं की किताबों पर आधारित है, तब यहाँ पर थोड़ा मिस टाइप है, 11th और 12th की, और जिसमें अभी एनसीईआरटी ने काफ़ी चेंजेस किए हैं। तो किस सिलेबस को आधार मानकर उनकी बेटी या उनकी बेटी के जैसे लाखों बच्चे प्रिपरेशन करें।
तो इस पूरे मैटर पर कोर्ट ने जो है NTA को और एनएमसी को दो सप्ताह में जवाब मांगा है और हम ये उम्मीद करते हैं कि अगले दो सप्ताह में NTA ये बता देगा कि NEET के बच्चों को किस सिलेबस को आधार मानकर NEET की प्रिपरेशन करनी है, ओल्ड एनसीईआरटी या फिर न्यू एनसीईआरटी। तब तक आप सभी वेट करें, पढ़ते रहें। जैसे ही अपडेट आएगी मैं आपको कंप्लीट डिटेल बता दूंगा कि अब आपका सिलेबस क्या रहने वाला है। फिलहाल के लिए इस छोटी सी वीडियो में इतना ही। आप सभी फ्यूचर डॉक्टर्स स्वस्थ रहें, मस्त रहें, इसी कामना के साथ आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. जय हिंद।